नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। हाजिर है एक Latest Legal Vacancy के साथ। ये वैकेंसी आपकी ऑनेबल इलाहाबाद High Court से है। पोस्ट का नाम है Law Clerk Trainee, या जिसे आप law clerk cum research assistant भी कहते हैं। इस Recruitment में फ्रेशर्स भी एलिजिबल होने वाले हैं। जो लोग लास्ट सेमेस्टर में हैं वो लोग भी अप्लाई कर पाएंगे। इसके ऑफिशियल Notification के लिए आपको इसकी Official Website पर जाना होगा, जिसका लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन मिलेगा, वहाँ से आप इजीली एक्सेस कर पाएंगे। उसके बाद Recruitment वाले सेक्शन से आप यहाँ पे देख सकते हैं सीरियल नंबर 2 पे notice for application for the post of law clerk trainee. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे, जहाँ से आप इसके Notification को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ रजिस्टर करके लॉगिन करने के बाद आप फॉर्म को फिल कर पाएंगे। Subscribe करिए हमारे चैनल vidhik pal को और पाइए Latest Legal Jobs की अपडेट सबसे पहले। दोस्तों, आप इसके हेड्स में देख सकते हैं High Court of Judicature at Allahabad, application for the post of law clerk trainee 2023, advertisement number है इसका जीरो टू ऑब्लिक दो हज़ार तेईस। स्टार्टिंग डेट क्या है आपके एप्लीकेशन फॉर्म की, वो है 10/5/2023, यानी आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। क्लोजिंग डेट या लास्ट डेट जिसकी है 24/5/2023। बात करें मंथली कंसोलिडेटेड पे या रिम्यूनरेशन की, वो होगा आपका 25,000 पर मंथ का। वहीं एज की बात करें अगर, तो वो होने वाली है आपकी 21 से लेकर के 26 के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। और एज की जो कट ऑफ डेट है वो है 1/7/2023। आगे बढ़ने से पहले आपको ये जानना चाहिए कि last month Allahabad High Court ने सेम पोस्ट के लिए Recruitment नोटिफाई किया था, जिसको उन्होंने कैंसिल कर दिया है, तो वो वैकेंसीज़ रहेंगी। और जो इस साल अपकमिंग ईयर में आपकी वैकेंसीज़ होने वाली थी, दोनों को मिला दिया जाएगा, existing vacancies and also for vacancies likely to occur in the Recruitment year. दोस्तों, इन्होंने जो लास्ट मंथ में Recruitment नोटिफाई किया था उसमें लगभग 33 वैकेंसीज़ थी। इस बार इन्होंने कुछ वैकेंसीज़ ऐड कर दी हैं इस फ्रेश Notification के ज़रिए, तो आपकी जो वैकेंसीज़ हैं वो 33 प्लस होने वाली हैं। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो वो है आपकी 300 रुपीज़। इसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास लॉ की डिग्री होनी चाहिए, bachelor's degree in law whether 3 year और 5 year integrated course like B L L B, B B L L B. Application shall be accepted from such law graduates who have not started practicing as an advocate. जो भी कैंडिडेट्स फाइनल ईयर में और रेदर लास्ट सेमेस्टर में है, एग्जाम में अपेयर हो चुके हैं और रिजल्ट अभी तक उनका डिक्लेयर नहीं किया गया है, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि आप इंटरव्यू तक फाइनल ईयर की जो मार्कशीट है वो होल्ड करते हो, क्योंकि वो आपको सबमिट करनी पड़ेगी। और जो आपका इंटरव्यू का मंथ है वो क्या है, जुलाई 2023 में आपका इंटरव्यू हेल्ड होगा।
फर्दर आपके पास कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज भी होनी चाहिए। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो सबसे पहले आपका एक स्क्रीनिंग टेस्ट हेल्ड होगा जो कि फोर्थ ऑफ जून 2023 को होना है। उसके बाद उसमें जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनको कॉल किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। फाइनल सिलेक्शन है वो केवल इंटरव्यू के जो मार्क्स होंगे आपके उनके बेसिस पे होने वाला है। जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उसकी स्कीम इन्होंने इसी नोटिफिकेशन में अपेंडिक्स फर्स्ट के फॉर्म में मेंशन करके रखी है। अभी हम फर्दर आपसे इसको डिस्कशन करने वाले हैं। नेचर ऑफ वर्क आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। जो भी सक्सेसफुल कैंडिडेट्स होंगे उनको अटैच किया जाएगा विद द ऑनेबल जजेस एट इलाहाबाद और लखनऊ बेंच, यानी आपको इलाहाबाद या लखनऊ कहीं पे भी पोस्टिंग दी जा सकती है। पीरियड ऑफ इंगेजमेंट की बात करें तो इनिशियली आपको वन ईयर के लिए इंगेज किया जाएगा। उसके बाद आपकी परफॉर्मेंस का रिव्यू किया जाएगा। अगर आपकी परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्ट्री रहती है उसको फर्दर एक्सटेंड किया जा सकता है वन मोर ईयर के लिए, यानी आपका सिलेक्शन टू ईयर के लिए हो सकता है। यहाँ पे आप फर्दर देख सकते हैं इन्होंने डिसक्वालिफिकेशन में एक पॉइंट मेंशन करके रखा है, those who have already work as a law clerk trainee will not be eligible to apply again, यानी जो लोग पिछले वाले बैच में सेलेक्ट हो चुके हैं इस रिक्रूटमेंट में वो लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे। आप यहाँ से फर्दर देख सकते हैं जो भी कैंडिडेट्स इसका जो प्रीवियस नोटिफिकेशन था एडवर्टीजमेंट नंबर फर्स्ट ऑब्लिक दो हज़ार तेईस notification डेटेड छः तीन दो हज़ार तेईस, इसमें अपना फॉर्म कंप्लीट कर चुके हैं, सारा एग्जामिनेशन फ़ी वगैरह पे कर दिया था उन्होंने, यानी आपका फॉर्म अगर कंप्लीट था तो इस नोटिफिकेशन में आपको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। Need not to apply again, यानी आपको दोबारा अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने अप्लाई तो किया था लेकिन अपनी पेमेंट डिटेल अपडेट नहीं कर पाए थे, तो वो लोग लॉगिन करके अपनी पेमेंट डिटेल जो है वो अपडेट कर सकते हैं, लेकिन उन्हें फ्रेश अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। ये ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने अप्लाई किया था बट जो रिक्वायर्ड फ़ी थी उसे पे नहीं किया था, तो वो लोग भी अपना पेमेंट कर सकते हैं। देखिए जो आपका स्क्रीनिंग टेस्ट होना है उसकी स्कीम यहाँ पे दी गई है। ये आपका रिटन या डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा। इसके लिए टाइम जो होगा टू आवर्स का रहने वाला है और जो मैक्सिमम मार्क्स हैं वो होंगे आपके हंड्रेड नंबर के। और यहाँ पे जो आप स्क्रीन टेस्ट में स्कोर करेंगे वो फाइनल मेरिट लिस्ट में आपका ऐड नहीं किया जाएगा, यानी आपका जो सिलेक्शन है वो केवल इंटरव्यू के जो आपके मार्क्स होंगे उनके बेसिस पे होना है। देखिए यहाँ पे आपके दो क्वेश्चन होने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन अब में आपका ऐसे रहने वाला है जिसमें आपको वन थाउजेंड वर्ड में ऐसे लिखना होगा। वहीं जो आपका सेकंड क्वेश्चन होगा वो होगा आपका legal problem and writing research relating to it. तो आपके दो क्वेश्चन होंगे। पहला होगा आपका ऐसे का वन थाउजेंड वर्ड्स में आपको ऐसे लिखना है। आपका सेकंड क्वेश्चन होगा वो होगा आपका लीगल प्रॉब्लम पे। जो भी लोग इस टेस्ट में पास होंगे उन्हें कॉल किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। जो भी वैकेंसीज होंगी उनके फाइव टाइम स्टूडेंट को कॉल किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। और जो आपका सिलेक्शन है जो इंटरव्यू में आप स्कोर करेंगे केवल उसके बेसिस पे होना है। स्क्रीनिंग टेस्ट के मार्क्स फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ने वाले हैं।
दोस्तों, इसके notification में जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी थी वो हमने आपके साथ शेयर कर दी है। फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप इसके notification को विजिट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.